नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं Dr. Pramod Kumar, जो कि बिहार के सबसे जाने माने हृदय रोग विशेषज्ञों में से एक हैं। हम लोग अक्सर हृदय रोग की बात करते हैं, इलाज क्या होना चाहिए, कौन-कौन सी जांच करानी चाहिए और खान-पान में क्या बदलाव किए जाने चाहिए, इन पर तमाम वीडियोस बनाई जा चुकी है। लेकिन आज की वीडियो में हम खास तौर पर ये जानने की कोशिश करेंगे कि लाइफस्टाइल चेंजेस जिन्हें कहा जाता है वो ऐसे क्या किए जा सकते हैं रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कि लोग जो अपने हृदय का ज़्यादा दवाइयाँ खाए बिना बेहतर ध्यान रख पाएँ। सबसे पहले Doctor Saheb नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। Doctor Saheb, हेल्दी हार्ट के लिए हर साल अवेयरनेस कैंपेन्स चलाए जाते हैं, बहुत सारी वीडियोस भी इस चीज़ पर बनाई जाती है डाइट प्लान्स को लेकर या फिर कौन से टेस्ट कराने चाहिए उनको लेकर। लेकिन आज मैं जानना चाहूँगी कि क्या ऐसे कोई लाइफस्टाइल चेंजेस हैं जो अगर हम अपनी रोज़ की लाइफ में करें तो अपने दिल को ज़्यादा स्वस्थ रख सकते हैं?
पहले तो नमस्कार जी, बहुत सारे चेंजेस हैं, इसमें कोई शक नहीं है। इनफैक्ट आप अगर अखबार वगैरह पे अपना ध्यान रखते हैं क्या उसमें आता है, तो आप देखेंगे कि जो खासकर हमारे देश में भी दो तरह की डिजीज़ों से डेथ होता है। एक को हम कम्युनिकेबल डिजीज़ कहते हैं, एक नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ कहते हैं। कम्युनिकेबल डिजीज़ होते हैं जो इन्फेक्शंस वगैरह हैं, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ कहते हैं जो इन्फेक्शंस के अलावे होते हैं। तो ये जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ हैं ये मोस्टली लाइफस्टाइल रिलेटेड डिजीज़ेज़ हैं, जिसमें हार्ट की प्रॉब्लम, डायबिटीज़, कैंसर, ये सारे आते हैं। तो ये ये एक बहुत बड़ा चेंज हमें लाना होगा अपने लाइफस्टाइल में, जिससे कि हम इन रोगों से बच सकते हैं। और ये बहुत प्रभावकारी हैं, इसमें कोई शक नहीं है। जितने भी वेस्टर्न कंट्रीज़ में इन बीमारियों की संख्या कम होने लगी है, उसमें जो लाइफस्टाइल कंट्रोल रहा है, दवाइयाँ या ऑपरेशन से ज़्यादा जो प्रभावकारी हुआ है वो है लाइफस्टाइल चेंजेस। लाइफस्टाइल चेंजेस हमारे जीने का जो ढर्रा है उसको बदलना ही है। उसमें कोई ऐसा नहीं है कि बहुत खर्चीला है या उसमें बड़ा रॉकेट साइंस इन्वॉल्व है, ऐसा कुछ भी नहीं है। हमारे रहने का ढंग जो बदल गया है, हम सब जानते हैं कि हम कितने बदल गए हैं। पैदल नहीं चलते हैं, बच्चे खेलते नहीं हैं, खाने में हम जो चर्बीदार चीज़ें हैं, जो जिसको जंक फूड कहते हैं वो खाते हैं, फ्रूट्स और सब्जियां जो हैं वो कम होने लगी हैं, मीट की मात्रा, प्रोसेस्ड फूड की मात्रा, ये सब बढ़ते बढ़ता चला जा रहा है। तो ये सब जो हैं वो हमारे शरीर को, जो हम हार्ट की या जो भी इस तरह की बीमारियां होती हैं उसके लिए हमें कमज़ोर करती हैं और हम उसके रिस्क बढ़ हमारा बढ़ा देती हैं ये। तो लाइफस्टाइल चेंजेस में सबसे जो पहले आता है वो है खान पान का ढर्रा, जिसमें चर्बी का बदलाव हमें करना होगा, जो हम खाते हैं उसको बदलना होगा। और दो तरह की चर्बी जो ऑयल जिसको हम कह रहे हैं, दो तरह का ऑयल पाया गया है सबसे अच्छा। एक तो है मस्टर्ड ऑयल, दूसरा है ऑलिव ऑयल। ऑलिव ऑयल थोड़ा महंगा है, इसमें कोई शक नहीं है, बट वो गुणकारी बहुत है, ये भी कोई शक नहीं है। मस्टर्ड ऑयल भी करीब करीब उतना ही अच्छा है और उसका उपयोग जो है वो डेफिनेटली हार्ट की प्रॉब्लम्स को बचाता है। उसके बाद है कार्बोहाइड्रेट का यूज़ कम करना, फ्रूट्स वेजिटेबल्स बढ़ाना, जितना बढ़ा सकते हैं कम से कम दिन में तीन बार, चार बार, पाँच बार खाइए। उसके बाद आता है लाइफस्टाइल चेंजेस में आपका जो सिडेंट्री हैबिट्स हमारी हो गई हैं कि गाड़ी में बैठे हॉस्पिटल अस्पताल अपने ऑफिस पहुँचे, ऑफिस में लिफ्ट से चढ़ के अपने कमरे में गए, वहाँ से वापस लिफ्ट में आए, गाड़ी में बैठे, घर आ गए, घर में बैठ कर के टीवी देखा, खाना खाया, सो गया। खाने में भी हफ्ते में दो बार आप पिज़्ज़ा खा रहे हैं, बर्गर खा रहे हैं। तो ये बहुत ही बड़ा संकट हमारे ऊपर लाता है। एक्सरसाइज, वॉकिंग, जिस तरह का भी करना हो आपको डेफिनेटली करना है। अगर आप हार्ट की बीमारियों से बचना चाहते हैं तो कम से कम हफ्ते में पाँच बार तीस से चालीस मिनट तक ब्रिस्क वॉक होना चाहिए, जो आपको मदद करेगा, इसमें कोई शक नहीं है। स्मोकिंग एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो गया है जो बढ़ता ही जा रहा है, घटने का नाम नहीं ले रहा है। एक बड़े दुर्भाग्य की बात है कि जो यंग गर्ल्स होती हैं उनमें ये जो है अर्बन एरियाज़ में बढ़ नहीं रहा है। अब जो भी हो, फैशन हो या पीयर प्रेशर से जो भी हो, तो ये ये जो सारी चीज़ें हैं इसको, इसमें बदलाव की बहुत सख्त आवश्यकता है। आप देखिए बड़े शहरों में बच्चे जो हैं उनका वज़न देखिए आप, ये एपिडेमिक हो गया है। जो स्कूल से आप अगर कभी देखिए बच्चों को तो 50 परसेंट से ज़्यादा बच्चे जो हैं वो ओवरवेट रहते हैं, सिर्फ इसीलिए कि उनके खेलने का टाइम जो है वो मोबाइल में चला जाता है, घर पे बैठे गेम्स होते हैं, फील्ड में कोई जाता नहीं है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपको चेंज करनी है, ये सारी चीज़ें बहुत बचपन से चेंज करनी है। ऐसा नहीं कि जब आप 40 साल के हो जाएं तब करें। ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि 40 साल के हों तो आप ना करें, जब भी करेंगे तब भी फ़ायदा होगा, आप 40 के हों, 50 के हों, 60 के, 70 के हों, लेकिन अगर आप बचपन से शुरू करते हैं तो ये बहुत ज़्यादा प्रभावकारी है, ये भी कोई शक नहीं।
उम्मीद करती हूँ कि Doctor Saheb की बताई गई सारी बातें आप सभी ने ठीक तरीके से सुनी और समझी होगी। और ये भी ज़रूरी है कि हम इन बातों को सुनने और समझने से ज़्यादा अपनी डेली लाइफ में अप्लाई करें, अपने डेली रूटीन का हिस्सा बनाकर अपने स्वास्थ्य के प्रति थोड़े ज़्यादा सचेत हो जाएं। इसी के साथ बहुत जल्द मुलाकात होगी Doctor Saheb के अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अगर वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप कमेंट सेक्शन या मेल बॉक्स के माध्यम से हमें बता सकते हैं कि Doctor Saheb से आपके क्या सवाल हैं। धन्यवाद।